नमस्कार सभी विद्यार्थियों का एक बार फिर से agri coaching by Vikas sir परिवार में हार्दिक स्वागत करता हूं। हम लोग रोज एग्रीकल्चर के बेहतरीन प्रश्नों के साथ मुलाकात करते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है, कृषि विज्ञान से संबंधित जितने भी एग्जाम होते हैं, चाहे कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो, चाहे कृषि पर्यवेक्षक हो, चाहे आई सी आर हो, चाहे B H U, A F O, I B P S, T G T, P G T, जो भी इस तरीके के एग्जाम होते हैं उनकी तैयारी से संबंधित हम प्रश्नों को रोजाना लेकर आते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, जितने भी आप लोग हमारे चैनल पर जुड़े हैं सभी लोगों का हम धन्यवाद कहते हैं। चलिए आज शुरू करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन से। आज जो है क्वेश्चनों को, बेहतरीन क्वेश्चनों को हम लेकर आए हैं जो हर एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है ज्वार के बीज उत्पादन हेतु आधार बीज और प्रमाणित बीज का पृथक्करण दूरी कितनी रखते हैं। ठीक है, तो यहाँ पृथक्करण दूरी इसलिए रखा जाता है कि अगर शुद्ध बीज प्राप्त करना है तो उसके लिए हम आधार बीज और आधार बीज और प्रमाणित बीज के लिए पृथक्करण दूरी रखी जाती है। तो यहाँ पे दोनों चीज पूछा, आधार बीज और प्रमाणित बीज दोनों के लिए कितनी डिस्टेंस रखते हैं ज्वार के लिए। ठीक है, ये आपको बताना। पहला ऑप्शन है एक हज़ार मीटर, दो सौ मीटर, दो सौ मीटर, सौ मीटर, ती, तीन मीटर, तीन मीटर, चार सौ मीटर या दो सौ मीटर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि आधार बीज के लिए दूरी ज्वार की रखेंगे दो सौ मीटर और प्रमाणित बीज के लिए रखेंगे कितना, सौ मीटर। तो हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद बात कर लेते हैं, यहाँ पर तीन मीटर दिया हुआ है। ठीक है, तीन मीटर जो दिया हुआ आधार बीज और प्रमाणित बीज के लिए, तो ये कौन कौन सी क्रॉप के लिए हो जाएगा, गेहूं के लिए हो जाएगा। ठीक है, गेहूं के लिए आप याद रखेंगे, जौ के लिए याद रखेंगे, उसके बाद धान के लिए याद रखेंगे, उसके बाद मूंगफली के लिए आप याद रखेंगे, उसके अलावा एक सोयाबीन को भी आप याद रखेंगे। ठीक है, सोयाबीन, इन सब की जो बीज उत्पादन के लिए दूरी रखी जाती है, आधार बीज तीन मीटर और प्रमाणित बीज भी तीन मीटर। ठीक है, इन सबको आप एकदम बढ़िया से याद कर लीजिए। इसके अलावा और भी कुछ क्रॉप के बारे में हम यहाँ देख लेते हैं। जैसे मान लीजिए मक्का है। ठीक है, मक्का मक्का में दो प्रकार के मक्का होते हैं, एक संकुल होता है, ठीक है, एक कौन सा होता है संकुल, एक होता है संकर। ये दो दोनों मक्का की दूरी अलग अलग रखते हैं। मान लीजिए आधार बीज इधर हो गया और इधर प्रमाणित बीज, ये दोनों के, तो संकुल मक्का के लिए रखेंगे चार सौ, ठीक है, और इसके लिए रखेंगे दो सौ, ठीक है, मीटर, और संकर मक्का के लिए रखेंगे छः सौ और इसके लिए रखेंगे तीन सौ प्रमाणित बीज के लिए। और उसके बाद बात कर लेते हैं बाजरा की। ठीक है, ये भी एग्जाम में बार बार बहुत बार आया हुआ है कि बाजरा की प्रमाणित बीज आधार बीज कितना रखते हैं, तो इसका रखेंगे एक हज़ार और इसमें रखेंगे प्रमाणित बीज उत्पादन के लिए दो सौ मीटर। ठीक है, ये मीटर में रहेगा। उसके बाद कपास की कपास की बात कर लेते हैं, तो यानी कि हाइब्रिड जो कॉटन रहेगी उसकी दूरी रखेंगे आधार बीज पचास मीटर और और इसमें प्रमाणित बीज का तीस मीटर। ठीक है, इन सब क्वेश्चनों को भी आप लोग एक बार बढ़िया से देख लीजिएगा। चलिए चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन करा किन्नों के संकरण किस्म है। ठीक है, आपको बताना है किन्नों की संकरण किस्म कौन सी है, लाइम है, नारंगी है, मैंड्रिन है या लेमन है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि मैंड्रिन। ठीक है, मैंड्रिन एक किन्नों का संकरण है, ये थर्ड ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, और इसका विकास कब किया गया था ये भी आपको याद होना चाहिए, उन्नीस सौ पंद्रह में। ठीक है, उन्नीस सौ पंद्रह में इसका विकास किया गया था, उन्नीस सौ पंद्रह से लेकर उन्नीस सौ पैंतीस के बीच में। ठीक है, ये आप याद रखेंगे। किसके द्वारा किया गया था, ये डॉक्टर एच बी फॉरेस्ट द्वारा। ठीक है, एच बी फॉरेस्ट द्वारा विकसित किया गया था, ठीक है। और किसके किसके बीच में संकरण किया गया है ये भी आपको याद होना चाहिए, यानी कि किंग और बिलो लीफ, ठीक है। ये नींबू की प्रजातियां हैं, किंग और बिलो लीफ, इन दोनों के बीच में क्रॉस करके हमारा किन्नू तैयार किया गया था, ठीक है। सबसे पहले कहाँ पर मतलब इसको लाया गया था ये भी आप या, याद होना चाहिए। उन्नीस सौ उनसठ में सबसे पहले इसको पंजाब में लगाया गया था, ठीक है। कहाँ पर लगाया गया था? सबसे पहले पंजाब के अंदर लगाया गया था, इसको आप याद होना चाहिए, ठीक है। और ये एच बी फॉरेस्ट कहाँ के वैज्ञानिक थे? ये यानी कि अमेरिका के वैज्ञानिक थे, यू एस ए के थे, कैलिफोर्निया के, ठीक है। ये आपको याद होना चाहिए। चलिए दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन कह रहा है नीलम और अल्फांसो के क्रॉस से विकसित हाइब्रिड आम की कौन सी किस्म है, ठीक है। आम्रपाली, दशहरी, रत्ना या बादामी, इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि रत्ना। रत्ना जो है ये नीलम और अल्फांसो के दोनों के बीच में क्रॉस करके निकाली गई हाइब्रिड आम की किस्म है, ठीक है। ये आप याद रखेंगे। तो हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन, ठीक है। अगर दोस्तों हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर और इसके बारे में कुछ और जानकारी पहले देख लेते हैं, फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ से देखिए क्वेश्चन बनने की संभावना काफी ज्यादा होती है। कभी कभी पूछ लेता है दशहरी और नीलम का क्रॉस, ठीक है, दशहरी और नीलम के क्रॉस से कौन सी वैरायटी निकली है, तो आम्रपाली तैयार हुई है, ठीक। इसको आप डी एन ए से याद कर सकते हैं, ठीक है, डी एन ए से आपको याद कर सकते हैं। जैसे डी से हो गया दशहरी, एन से हो गया नीलम और ए से हो गया आम्रपाली, यानी कि दशहरी और नीलम के क्रॉस से आम्रपाली तैयार हुई है, ठीक है। उसके बाद दूसरी किस्म आप यहाँ याद कर सकते हैं, नीलम क्रॉस दशहरी से मलिका तैयार हुई है, ठीक है। नीलम, इसको भी ट्रिक से याद कर सकते हैं, एन से एन डी एम, यानी कि नीलम, दशहरी और मलिका, ठीक है। नीलम और दशहरी के क्रॉस से क्या उत्पन्न हुई है, मलिका तैयार हुई। उसके बाद तीसरी यहाँ पे देख सकते हैं, नीलम और अल्फांसो के बीच में क्रॉस करके रत्ना वैरायटी निकाली गई, ठीक है। इसको एन ए आर से आप याद कर सकते हैं, ठीक है, एन ए आर से याद कर सकते हैं, ये ट्रिक है। उसके बाद चौथी जो हमारे यहाँ पे किस्म काफी इंपॉर्टेंट है, रत्ना और अल्फांसो के बीच में जो क्रॉस करके निकाला गया है वो सिंधु वैरायटी निकाली गई है, ठीक है। आर ए एस से आप याद कर सकते हैं, यानी कि आर से रत्ना, ए से अल्फांसो, दोनों के बीच में क्रॉस करके निकाला गया सिंधु वैरायटी निकाली गई, ठीक है। ये एक प्रकार की सीडलेस वैरायटी है, आपको याद होना चाहिए। उसके बाद यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है, पूसा अरुणिमा, पूसा लालिमा, पूसा प्रतिभा, पूसा श्रेष्ठा, ये कहाँ से निकाली गई? ये सब variety I A R I, ठीक है, आई ए आर आई नई दिल्ली से विकसित की गई। अगर इसमें से किसी का एक क्रॉस पूछ ले, चाहे पूसा अरुणिमा का पूछ ले, चाहे पूसा लालिमा का पूछ ले, चाहे पूसा प्रतिभा, चाहे पूसा श्रेष्ठा, किसी का चारों में से एक का अगर क्रॉस पूछे तो इनका क्रॉस है आम्रपाली और सेंसेशन के बीच में भी, ठीक है, आम्रपाली और सेंसेशन के बीच में। ये एक प्रकार की विदेशी आम की वैरायटी है, ठीक है। आम्रपाली और सेंसेशन के बीच में क्रॉस करके पूसा अरुणिमा, पूसा लालिमा, पूसा प्रतिभा और पूसा श्रेष्ठा वैरायटी निकाली गई, ठीक है। ये तो पूछेगा नहीं दोस्त, पूछने की संभावना यहाँ पर है, ठीक है, पूछने की संभावना यहाँ पर है, यानी कि पूछेगा पूसा पीताम्बर किसके किसके बीच में क्रॉस करके निकाली गई। तो पूसा पीताम्बर यहाँ पे देख सकते हैं, यानी कि आम्रपाली और लाल सिंदूरी के दोनों के बीच में क्रॉस करके पूसा पीताम्बर वैरायटी तैयार हुई, ठीक है। पूसा पीताम्बर किससे तैयार हुई है? आम्रपाली और लाल सिंदूरी के बीच में क्रॉस करके निकाली गई। एक आती है वैरायटी काफी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में देखा गया, पूसा सूर्या, यानी कि पूसा सूर्या ये आम की वैरायटी है। ये संकर द्वारा, संकर नहीं है, संकर वैरायटी नहीं है, यानी कि दो बीचों दो प्रजातियों के बीच क्रॉस करके नहीं निकाली गई, ये सिलेक्शन द्वारा तैयार की गई किस्म है, ठीक है। पूछ सकते हैं यहाँ पर एग्जाम में कि सिलेक्शन द्वारा कौन सी आम की किस्म है, तो पूसा सूर्या ये आपकी सिलेक्शन द्वारा तैयार की गई किस्म है, ठीक है। ये किसके बीच में सिलेक्शन करके निकाली गई है, एल्डन एक वैरायटी है, उससे सिलेक्शन करके इसको तैयार किया गया है पूसा सूर्या को, ठीक है। एल्डन वैरायटी यहाँ पे देख सकते हैं। ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इन सभी को आप एकदम बढ़िया से पढ़िए और आगे एग्जाम में बढ़िया से बैठिए। चलिए चलते हैं दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं काफी इंपॉर्टेंट और मोस्ट वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन सी किस्म ग्वार की है, ठीक है। ग्वार को क्या बोलते हैं, कास्टर बीन बोला जाता है, ठीक है, कास्टर बीन बोला जाता है, यानी कि ये एग्रोनॉमी का क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे बताना है कि कौन सी कास्टर बीन यानी कि ग्वार की एक किस्म है। पहला ऑप्शन है दुर्गापुर सफेद, दूसरा है दुर्गापुर केसर, तीसरा है दुर्गापुर लाल, चौथा ऑप्शन है दुर्गापुर मधु। ये सभी जितनी भी वैरायटी यहाँ पे दिया है सब मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे देख सकते हैं दुर्गापुरा सफेद जो है ये हो जाएगी कास्टर बीन की यानी कि ग्वार की एक प्रमुख किस्म मानी जाती है। तो हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है, दुर्गापुर सफेद। और यहाँ पे दुर्गापुर केसर और दुर्गापुर लाल ये दो वैरायटियां काफी इंपॉर्टेंट आई हैं। तो इनका ये मतलब दोनों किसकी वैरायटियां हो सकती हैं, तो ये दोनों वैरायटी किसकी है भैया, ये तरबूज की वैरायटियां हैं, ठीक है। ये किसकी वैरायटियां हैं, तरबूज की वैरायटियां हैं। और दुर्गापुर मधु की बात कर लेते हैं, यानी कि जो फोर्थ नंबर पर दिया है ये हो जाएंगी खरबूज की वैरायटी। किसकी हो जाएगी, खरबूज की वैरायटी, ठीक है। तो इन सबको आप याद रखें। कास्टर बीन यानी कि ग्वार का वैज्ञानिक नाम क्या होता है, ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है। तो ये साइनोप्सिस टेट्रागोना लोआ इसका वैज्ञानिक नाम होता है, साइनोप्सिस टेट्रागोना लोआ इसका वैज्ञानिक नाम होता है ग्वार का कास्टर बीन जिसको कहते हैं, ठीक है। चलिए चलते हैं दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन पर। काफी इजी क्वेश्चन है, यहाँ पे देख सकते हैं किसको मसालों की रानी कहा जाता है, ठीक है, किसको मसालों की रानी कहा जाता है, लौंग, इलायची, जीरा, धनिया। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, बच्चे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इसको देख लेते हैं। मसालों की रानी किसको कहा जाता है, इलायची को कहा जाता है। इलायची दो प्रकार की होती है, ठीक है। यहाँ पे जो मसालों की रानी है ये छोटी इलायची रहेगी, ठीक है, छोटी इलायची रहेगा। इसका वैज्ञानिक नाम होता है इलेटरिया इलेट्रिया कार्मोमम, ठीक, इसका वैज्ञानिक नाम होता है। एक आती है बड़ी इलायची, ठीक है, उसका वैज्ञानिक नाम होता है अमोमम सुबुलेटम, ठीक है, ये भी आप याद रखेंगे। और ये भी पूछ सकता है कि मसालों का राजा कौन होता है भाई, राजा इसका काली मिर्च, ठीक है, काली मिर्च को क्या कहा जाता है, ये मसालों का राजा कहा जाता है, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। पाइपर नाइग्राम इसका वैज्ञानिक नाम होता है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन यहाँ पे दिया है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है, ठीक है, युग्म को छांटना है यानी कि वो सही नहीं। प्याज की फैमिली एलिएसी, शकरकंद की फैमिली चीनोपोडिएसी, भिंडी की मालवेसी, मटर की फेबेसी। इन चारों में से बताइए कौन सा असत्य है यानी कि युग्म सही नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि सेकंड वाला, ठीक है। तो यहाँ पे शकरकंद का फैमिली जो चीनोपोडिएसी नहीं होती है, शकरकंद की फैमिली जो होगी वो हो जाएगी मेरे दोस्त कन्वोबुलेसी, ठीक है, क्या हो जाएगी, कन बुलेसी, ठीक है, ये हो जाएगी शकरकंद की फैमिली। और चिनोपोडिएसी किसकी होती है, ये हो जाएगी पालक की, ठीक है, चिनोपोडिएसी किसकी हो जाएगी, पालक की। बाकी प्याज की एलिएसी होती है, भिंडी की मालवेसी और मटर की फेबेसी फैमिली, ये आपको याद रखना है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
क्वेश्चन कह रहा है गन्ने का पत्ती फुदका कीट के संबंध में असत्य कौन सा कथन है। ठीक है, असत्य कथन आपको छापना है। पहला ऑप्शन देख लेते हैं, इसका वैज्ञानिक नाम क्या होता है, पारिला पार्पुसिला होता है। दूसरा है यह कीट फुलगोरेडी फैमिली का कीट है। तीसरा है एपिकेर्निया मेलेनोस्फ्यूका इस कीट का अंड परजीवी होता है। क्या सभी कथन सही है? इसमें बताइए कौन सा असत्य कथन है। ठीक है, जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए इसका, सोचिए विचार करिए। तो इसका मेरे दोस्त करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि उपयुक्त सभी। ठीक है, क्या हो जाएगा, सभी कथन सही है। ठीक है, तो इसका वैज्ञानिक नाम क्या होता है, पारिला पार्सोसिला होता है। यह कीट फुलगोरेडी फैमिली से बिलोंग करता है और एपी एपेरिकेर्निया मेलेनोफ्यूका इस कीट का अंड परजीवी होता है। ठीक है, इन सभी ये जितने भी कथन है ये सब गन्ना पत्ती फुदका के कीट जो है उसके संबंध में सब सही माने जाएंगे। ठीक है, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि देख लेते हैं एक बार, लौकी में नर फूलों के अधिक उद्भव का कारण क्या है। ठीक है, लौकी में नर फूल जो आते हैं अधिक अगर मात्रा में आ जाते हैं तो उसका कारण क्या हो सकता है, उच्च तापमान और अधिक नत्रजन। दूसरा है निम्न तापमान अधिक नत्रजन। तीसरा ऑप्शन है कि उच्च तापक्रम अधिक फास्फोरस। चौथा ऑप्शन उच्च तापक्रम अधिक पोटास। ठीक है, इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि उच्च तापमान के कारण और अधिक नत्रजन के कारण क्या होता है कि नर लौकी में नर फूलों की वृद्धि होती है। ठीक है, किसके कारण होती है, उच्च तापमान के कारण और अधिक नत्रजन देने के कारण नर फूलों का ये क्या नाम होता है, पुष्पक्रम जो होते हैं अधिक मात्रा में आते हैं। ठीक है, और भी कारण हो सकते हैं, पहले देख लेते हैं जो कुकुरबिटेसी फैमिली है इसमें नर और फू, मादा फूलों में किस प्रकार बढ़ते हैं। ठीक है, नर पुष्प किसकी अधिकता के कारण बढ़ते हैं और मादा पुष्प किसकी अधिकता के कारण बढ़ते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं कुकुरबिटेसी जितनी फैमिली होते हैं उसमें अगर हम नाइट्रोजन अधिक मात्रा में दे रहे हैं तो नर फूल अधिक मात्रा में आएंगे। ठीक है, और अगर मादा फूल में नाइट्रोजन कम मात्रा में दे रहे हैं तो यहाँ पे मादा फूल अधिक मात्रा में आएंगे। ठीक है, उसके अलावा अगर तापमान तापमान क्या है अधिक रहेगा तो नर पुष्प अधिक आएंगे, अगर तापमान क्या होगा कम रहेगा तब क्या होगा मादा पुष्प अधिक मात्रा में आएंगे। और दिन अगर लंबा होगा तो भी क्या होगा नर पुष्प अधिक अधिक आएंगे, अगर दिन छोटा रहेगा तब मादा फूल अधिक मात्रा में आएंगे। इसके अलावा कुछ हार्मोन्स होते हैं, ठीक है, इसके अलावा कुछ हार्मोन्स होते हैं जिनका प्रयोग हम नर पुष्पों के लिए करते हैं, जैसे जिब्रेलिक एसिड, ठीक है, जिब्रेलिक जी ए थ्री इसको बोला जाता है, और ए जी सिल्वर नाइट्रेट। इन हार्मोन का अगर प्रयोग करते हैं नर पुष्पों को बढ़ाने के लिए, नर पुष्प अधिक अगर आपको चाहिए लाने हैं तो जिब्रेलिक एसिड का प्रयोग करते हैं और ए जी एन ओ थ्री यानी कि सिल्वर नाइट्रेट का प्रयोग करते हैं। अगर मादा पुष्प बढ़ाने हैं अधिक मात्रा में लाने तो इसके लिए एक आती है हार्मोन्स टिब्बा, ठीक है, एक आता है टिब्बा, टी आई बी ए टिब्बा करके आता है, अगर इसका हम छिड़काव कर देते हैं तो मादा पुष्प अधिक मात्रा में लगेंगे। एक आता है यानी कि एम एच मैलिक हाइड्राजाइड, इसका भी प्रयोग अगर हम हार्मोन्स का कर रहे हैं तभी भी मादा पुष्प अधिक मात्रा में निकलते हैं। एक आता है इथरेल, इथरेल का भी प्रयोग अगर हम कर रहे हैं मादा पुष्प बढ़ाने के रूप में, ठीक है, इसमें भी ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका अपनी निभाता है। तो इन सब चीज़ों को आप याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे देख सकते हैं नाइट्रोजन की वृद्धि हो रही है, हाँ नाइट्रोजन की वृद्धि हो रही है और तापमान अधिक मात्रा में हो रहा है, उच्च तापमान हो रहा है, तो ये हमारा फर्स्ट ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
एक और बेहतरीन क्वेश्चन यहाँ पे आप देखेंगे, गाजर की एशियाई किस्मों में अधिक पाया जाता है, ठीक है। गाजर की एशियाई किस्मों में अधिक पाया जाता है। दो प्रकार की किस्में होती हैं गाजर की, एक होती है एशियाई किस्में, एक होती है यूरोपियन किस्में, ठीक है। एशियाई किस्में होती हैं उष्ण उष्ण और उपोष्ण जलवायु में लगाया जा सकता है, और लेकिन यूरोपियन जो किस्में होती हैं इसको शीतोष्ण जलवायु में लगाया जाता है, इसको आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए देख लेते हैं पहला ऑप्शन क्या है, एंथोसाइनिक पिगमेंट के कारण, क्वेरसेटिन पिगमेंट के कारण, लाइकोपिन पिगमेंट, इसमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि जो एशियाई गाजर की एशियाई किस्मों में अधिक क्या पाया जाता है, एंथोसाइनिन पिगमेंट अधिक पाया जाता है। फर्स्ट ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। एथिया एशियाई जो किस्में होती हैं और एक होती हैं यूरोपियन किस्में, ठीक है। दो प्रकार की किस्में पाई जाती हैं। एशियाई जो किस्में होती हैं ये किसके प्रकार की होती है, लाल रंग की होती हैं, ठीक है। और यूरोपियन किस्में जो होती हैं गाजर की, ये कैसी होंगी, ये होंगी नारंगी रंग की हो जाएंगी और पीले रंग की हो जाएंगी, ठीक है। दो प्रकार की होती है, नारंगी और पीले रंग की होती है। और एक प्रकार की ये शीतोष्ण जलवायु में पाई जाती है, ये आप याद रखेंगे, शीतोष्ण जलवायु के लिए और ये उष्ण जलवायु के लिए अच्छी मानी जाती है एशियाई जो किस्में होती हैं। और एक चीज इसमें जो लाल रंग होता है किसमें और एशियाई किस्मों में, ठीक है, ये जो लाल रंग है ये किसके कारण होता है, एंथोसाइनिन के कारण होता है, ठीक है। किसके कारण होता है, एंथोसाइनिन के कारण होता है ये लाल रंग। और नारंगी और पीला रंग किसके कारण होता है, ये कैरोटीन के कारण होता है, ठीक है। कैरोटीन के कारण गाजर का जो नारंगी और पीला रंग होता है ये कैरोटीन के कारण होता है, ये आप याद रखें। चलिए दोस्त चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन पूछ रहा है असत्य कथन का चयन करो, ठीक है। आपको असत्य कथन को चयन करना है, इसमें से चारों ऑप्शन में बताना कौन सा एक असत्य कथन है। पहला ऑप्शन देख लेते हैं, बीमार पशु को स्वस्थ पशुओं से चुनकर अलग करना क्या कहलाता है, कलिंग कहलाता है। दूसरा ऑप्शन है एक या दो सप्ताह की उम्र में भेड़ या अन्य पशुओं को पूंछ काटना डिपकिंग कहलाता है। तीसरा ऑप्शन है गर्भित भेड़ को ब्याने के तीन से चार सप्ताह पूर्व दिए जाने वाला सांद्रित आहार फसलिंग कहलाता है, ठीक है। चौथा ऑप्शन है मुर्गियों को एक दूसरे पक्षियों से चोंच मारकर घायल करना केनाबोलिज्म कहलाता है। इन चारों में से बताइए कौन सा असत्य है। पहला ऑप्शन देख लेते हैं, बीमार पशुओं को स्वस्थ पशुओं से अलग करना कलिंग कहलाता है, जी एकदम करेक्ट है। दूसरा है कि एक एक से दो सप्ताह की उम्र में भेड़ या अन्य पशुओं को पूंछ करना डिपकिंग, यहाँ पे डिपकिंग ये गलत है, डिपकिंग नहीं कहलाता है, ये क्या कहलाता है, डोकिंग कहलाता है, ठीक है। भेड़ की पूंछ काटना क्या कहलाता है, डोकिंग कहलाता है, ये ऑप्शन यहाँ पर गलत हो जाएगा, ठीक है। डिपकिंग क्या होता है, डिपकिंग यानी कि मुर्गियों मुर्गियों में चोंच काटने को क्या कहते हैं, डिपकिंग कहते हैं, ठीक है। डिपकल एक यंत्र आता है, उसमें उसके माध्यम से हम इसको चोंच काट देते हैं मुर्गियों में, ठीक है। डिपकिंग द्वारा चोंच काट दिया जाता है जब एक से दो माह की होती हैं तब, ठीक है। तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि इनकरेक्ट पूछा था तो ये हमारा ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। उसके बाद गर्भित भेड़ के ब्याने के तीन से चार सप्ताह पूर्व जो सांद्रित आहार दिया जाता है फसलिंग कहलाता है, जी एकदम ये भी करेक्ट आंसर है। उसके बाद मुर्गियों में एक दूसरे के पक्षी को घायल कर देते हैं, उसको क्या कहते हैं, केनाबोलिज्म कहा जाता है। तो ये तीन ऑप्शन सही है, एक इसमें इनकरेक्ट है। चलिए चलते हैं दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन कह रहा है सामान्य तौर पर एक नर्सरी के अंतर्गत क्षेत्र के औसतन कितने क्षेत्र में मातृवृक्ष लगाने की अनुशंसा की जाती है? दस प्रतिशत, बीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत, चालीस प्रतिशत। इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी कि नर्सरी जो रहेगी, नर्सरी के एक, एक क्षेत्र है औसतन, उसमें कितने मातृ वृक्ष यानी कि मदर प्लांट लगाने की अनुमान लगाया जा सकता है या अनुशंसा की जाती है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे दोस्त यानी कि चालीस प्रतिशत, फोर्थ ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, अमरूद की मृग बहार में बताना है कि अमरूद में मृग बहार किसमें किसमें फूल आते हैं, किसमें फल आते हैं। दोस्तों अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, अधिक से अधिक सब्सक्राइब करिए, ठीक है। जितने आप लोग सब्सक्राइब कराएंगे और जितने लोगों के पास वीडियो हमारा पहुंचेगा उतने ही अच्छे से पढ़ाया जाएगा और आप लोगों को अच्छा भी लगेगा और और भी हम प्रयास करेंगे अच्छे क्वेश्चनों को लाने के लिए, ठीक है। तो आप लोग अधिक से अधिक शेयर करिए। चलिए चलते हैं हमारे क्वेश्चन पर। क्वेश्चन कह रहा है अमरूद की मृग बहार में, ठीक है, क्या देखा जाता है, ठीक है। पहला ऑप्शन है जून जुलाई में फूल आकर नवंबर नवंबर से जनवरी तक फलन होता है। दूसरा है फरवरी में फूल आकर जून से लेकर सितंबर तक फलन आता है। तीसरा ऑप्शन है अक्टूबर में फूल आकर फरवरी और अप्रैल तक फलन होता है। चौथा ऑप्शन है दिसंबर में फूल आकर मई में फलन होता है। तो यहाँ पे चारों ऑप्शनों के बारे में ध्यान से आप लोग पढ़िए और ध्यानपूर्वक उत्तर दीजिए। एक आपको ट्रिक बताता हूँ। ट्रिक क्या है, यानी कि यहाँ पे आप जानते हैं कि बहार जो होती हैं तीन प्रकार की बहार होती हैं, ठीक है। कौन कौन सी होती है? एक होती है आंबे बहार होती है, एक होती है मृग बहार होती है, एक बहार एक बहार होती है हस्त बहार। तीन प्रकार की बहार आती है, ठीक है। तो ये हो गया बहार का नाम, ठीक है, ये हो गया बहार का नाम। तो दूसरे में हम लिखेंगे यानी कि फूल कब आते हैं, ठीक है, इसमें फूल कब आते हैं और इसमें फल कब आएंगे। तो ये ट्रिक है, यानी कि अम्बे बहार हो गया, मृग बहार हो गया, हस्त बहार हो गया, तीन प्रकार की बहार होती है। तो इसमें देख सकते हैं कि फूल जो अम्बे बहार में फूल होंगे ये इस प्रकार आम्रीय है, अम्रीय, अम्रीय को याद कर लेंगे, अम्बे बहार, मृग बहार और हस्त बहार, अम्रीय। उसके बाद यहाँ पे फजूसी, फजूसी याद रखेंगे, या फा हो गया, जू हो गया और सी हो गया, ठीक है, फजूसी इसको कहा जाता है। उसके बाद फल में आप याद रखेंगे जूनफ, क्या याद रखेंगे? जूनफ, जूनफ। इस प्रकार इस ट्रिक को आप याद रखेंगे। अम्र अम्रीय हो गया, फजूसी हो गया और जूना हो गया। यानी कि यहाँ पे देखेंगे ये ये जो है आंबे बहार, आंबर आंबे बहार के फूल कब लगते हैं? फरवरी माह लगते हैं। और फल कब लगते हैं? जून में लगते हैं। मृग बहार के जून में फूल लगते हैं और नवंबर में फल लगते हैं। और हस्त बहार के यानी कि सितंबर में फूल लगेंगे और फरवरी में फल लगेंगे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जो हमारे यहाँ पे पूछा है मृग बहार। मृग बहार के बारे में देख सकते हैं यहाँ पे, यानी कि मृग बहार दिया हुआ है, जून में फूल लगेंगे और नवंबर में फल लगेंगे। तो हमारे इसमें क्वेश्चन में यानी कि जून जुलाई में फूल लगेंगे और नवंबर से जनवरी माह में इसमें फल लगेंगे। तो हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि फर्स्ट ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आप लोगों को जरूर ये ट्रिक काफी पसंद आई होगी, तो हमारे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब, इससे ज्यादा अधिक मुझे कुछ नहीं चाहिए। चलिए चलते हैं दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन कह रहा है पशु चयन की सबसे उपयुक्त विधि कौन सी है, ठीक है। यहाँ पे काफी इंपॉर्टेंट एनिमल हस्बेंड्री का क्वेश्चन है। यहाँ पे पूछा है पशु चयन की सबसे उपयुक्त विधि कौन सी मानी जाती है, ठीक है, सबसे उपयुक्त विधि पूछा है। पहला पहला ऑप्शन है व्यक्तिगत चयन, दूसरा वंशावली चयन, तीसरा प्रदर्शनी वृंत चयन, चौथा ऑप्शन है गुणांकन तालिका विधि। तो मेरे दोस्त करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि फोर्थ ऑप्शन गुणांकन तालिका विधि। इसमें क्या होता है, जैसे पशु का स्वरूप देख लिया जाता है, उसको उसके आधार पर नंबर दे दिया जाता है। डेयरी डेयरी दुग्ध मतलब दूध कितना देता है उसके आधार पर उसको नंबर दे दिया जाता है। दुग्धांश कितना है, ठीक है, उसका शारीरिक भार कितना है, इस आधार पर उसको एक नंबर दे दिया जाता है, ठीक है। गुणांकन तालिका बना, उसमें पचहत्तर सौ में से पचहत्तर नंबर, पचासी पचासी नंबर या नब्बे नब्बे नंबर, कितना नंबर मिला सौ नंबर से, तो उसी के आधार पर हम उसका सबसे अच्छा सबसे उपयुक्त पशु माना जाता है, ठीक है। तो ये हमारा ऑप्शन हो गया, इसमें fourth number option correct answer हो जाएगा, यानी कि गुणांकन तालिका विधि द्वारा पशु चयन की सबसे उपयुक्त विधि को माना जाता है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
क्वेश्चन कह रहा है फल और सब्जी, देखिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पूछ रहा है फल और सब्जी परीक्षण हेतु डिब्बाबंदी, जिसको कैनिंग कहा जाता है, ठीक है, विधि में विवर्ण करने हेतु उन्हें खौलते पानी में अधिकतम कितने मिनट तक उबाला जाता है, ठीक है, जीवाणु को नष्ट करने के लिए और उसको अच्छे रूप से रखने के लिए उसको एक गर्म पानी में कितने मिनट तक हम उसको उबालेंगे, ठीक है। फल और सब्जी दोनों के बारे में दिया है। पहला ऑप्शन है यानी कि पाँच मिनट, आठ मिनट, ग्यारह मिनट, चौदह मिनट। चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि पाँच मिनट, ठीक है। ज़्यादा देर तक नहीं हम गर्म करेंगे, दो से लेकर पाँच मिनट तक ही हम इसको गर्म करते हैं, ठीक है, ताकि जो इसमें बैक्टीरिया वगैरह है, जीवाणु है और जो हमारे फल है, सब्जी है, वो थोड़ा मुलायम पड़ जाए, ठीक है। इसके लिए ये किया जाता है डिब्बाबंदी में कैनिंग करने के लिए, ताकि उसमें जो है हमारे साग ये सब्जी है और फल है ये खराब होने से बच सके। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ देख सकते हैं काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पूछ रहा है एक हेक्टेयर में बुआई हेतु लहसुन की कितनी क्विंटल कलियों की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है, कितनी क्विंटल कलियों की आवश्यकता पड़ती है यहाँ पे पूछा है, ठीक है। लहसुन की बताना है एक हेक्टेयर अगर बुआई करना तो ढाई क्विंटल, पाँच क्विंटल, साढ़े सात क्विंटल या दस क्विंटल। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि पाँच क्विंटल कलियों की आवश्यकता पड़ती है, यानी कि पाँच सौ किलोग्राम हम इसको कहेंगे एक हेक्टेयर लहसुन की बुआई के लिए हमारे पर्याप्त सीड रहेंगे। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ भी एक बेहतरीन क्वेश्चन है। उससे पहले हम आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहते हैं, अगर आप लोग हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और अधिक से अधिक शेयर करिए। चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या कर रहा है। क्वेश्चन कर रहा है फूल गोभी की अगेती किस्में फूल बनने और विकसित होने के लिए कितने तापमान उपयुक्त रहता है, ठीक है, कौन सा ताप तापक्रम उपयुक्त होता है इसमें से बताना। बीस से पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड, सोलह से बीस डिग्री सेंटीग्रेड तापमान, बारह से पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड तापमान और पच्चीस से तीस डिग्री सेंटीग्रेड तापमान। चारों ऑप्शनों में से बताइए यानी कि फूल गोभी में अगेती किस्में कौन सी है, अगेती ना कि मध्यम ना कि पछेती, ठीक है। इसमें फूल बनने और विकसित करने के लिए, ठीक है, किसके लिए पूछा, फूल बनने यानी कि विकसित करने के लिए कितने टेम्परेचर की आवश्यकता होती है, ठीक है। इसमें आप ध्यान देंगे तीन प्रकार की होती है, एक अगेती होती है फूल गोभी, एक मध्यम होती है मध्यम, एक होती है पछेती, ठीक है। तीन प्रकार की गोभी होती है, अगेती, मध्यम और पछेती। और तीनों के बारे में आपको याद होना चाहिए कि अगेती में फूल बनने के लिए कितना टेम्परेचर की आवश्यकता होता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि बीस से पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड, फर्स्ट ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो अगेती के लिए कितना, बीस से लेके पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड तापमान। मध्यम की बात कर लेते हैं तो मध्यम सोलह से लेके बीस डिग्री सेंटीग्रेड तापमान। उसके बाद पछेती की बात कर लेते हैं दस से लेके सोलह डिग्री सेंटीग्रेड तापमान। इन तीनों क्वेश्चनों को आप बढ़िया से पढ़ डालिए, ठीक है। तीनों में से एक क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, पूछा है प्याज की खेती के लिए किस पी एच मान वाली मृदा सबसे उपयुक्त मानी जाती है, ठीक है। इसमें बताना है किस पी एच मान पर सबसे ज्यादा प्याज की खेती अच्छे प्रकार से हम कर सकते हैं, अच्छी मानी जाती है प्याज की खेती के लिए। पहला ऑप्शन है चार पॉइंट आठ से लेकर पाँच पॉइंट पाँच, दूसरा पाँच पॉइंट पाँच से लेकर छह पॉइंट आठ, तीसरा ऑप्शन छह पॉइंट आठ से लेकर सात पॉइंट पाँच, चौथा ऑप्शन है सात पॉइंट पाँच से लेकर आठ पॉइंट तीन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि पाँच पॉइंट पाँच से लेकर छह पॉइंट आठ, ठीक है। तो ये प्याज के लिए और ग्लेडियोलस दोनों के लिए अच्छी मानी जाती है पी एच, यानी कि छः पॉइंट, जरूरी नहीं छः पॉइंट आठ ही दिया हो जो हम बता रहे हैं, पाँच पॉइंट पाँच पॉइंट पाँच से लेके ये छः पॉइंट पाँच भी दे सकता है, ठीक है। इस पी एच मान पर ग्लोडियोलस और प्याज की खेती सफलतापूर्वक हम कर सकते हैं, ठीक है। ये दोनों क्वेश्चन ग्लोडियोलस और प्याज के बारे में दोनों में एग्रीकल्चर सुपरवाइजर में दे चुका है, तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
चलिए एक और बेहतरीन क्वेश्चन क्वेश्चन पूछा, एक हेक्टेयर में टमाटर के पौधे तैयार करने के लिए नर्सरी में कितने क्षेत्रफल पर बीज बोना चाहिए? दो सौ पच्चीस वर्ग मीटर, चार सौ पच्चीस वर्ग मीटर, छह सौ पच्चीस वर्ग मीटर या आठ सौ पच्चीस वर्ग मीटर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि चार दो सौ पच्चीस वर्ग मीटर, फर्स्ट ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, एक हेक्टेयर मतलब टमाटर की नर्सरी लगाना है तो इसके लिए भूमि यानी कि क्षेत्रफल कितनी की आवश्यकता होती है? दो सौ पच्चीस वर्ग मीटर क्षेत्रफल की आवश्यकता होती है। फर्स्ट ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। नर्सरी लगाने के बाद हम इसको खेत में ट्रांसप्लांटिंग करते हैं। ठीक है, ये आपको याद रखना है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन कह रहा है फूल गोभी का, देख लेते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। फूल गोभी फूल गोभी का दैहिक विकार जिसमें कर्ण कैसा हो जाता है? मुलायम हो जाता है, ठीक है, मखमली हो जाता है। तो किस फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर के कारण होता है कि फूल गोभी का जो कर्ण होते हैं, जो फूल होता है वो एकदम मुलायम हो जाता है, मखमली हो जाता है। जैसे कि मतलब हम शैम्पू नहाने के बाद बाल को हाथ लगाते हैं तो ये मखमली यानी बहुत सॉफ्ट या मुलायम हो जाता है, उस टाइप का हो जाता है। ठीक है, तो ये किस फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर के कारण होता है? तो देख लेते हैं ऑप्शन में क्या कर रहा है, रेसिनेस, फजीनेस या लीफीनेस या पफीनेस। चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि किसके कारण हो, होगा ये ये हो जाएगा सेकंड ऑप्शन फजीनेस के कारण। ठीक है, सेकंड ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये पफीनेस जो है ये किसका हो जाएगा? ये टमाटर का हो जाएगा। ठीक है, ये टमाटर का फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है, ना कि फूल गोभी का। बाकी रेसिनेस और ये लीफीनेस ये दोनों ही फिजियोलॉज फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर जो है, दैहिक विकार जो है, ये फूल गोभी के हैं, ये वातावरण के कारण होते हैं। ठीक है, तो इन सबको आपको जानकारी होनी चाहिए। चलिए चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन पूछ रहा है मोंगरी यानी कि रेड टेल इसको कहा जाता है, जिसकी फलियां सब्जी में उपयोग में ली जाती है। ठीक है, किसमें करते हैं? सब्जी बनाने में उपयोग करते हैं। इसका बॉटनिकल नेम क्या है पूछ रहा है, वनस्पतिक नाम क्या है? रेफनेस रेफ्सिस्ट्रम, रेफनेस मेरिटिडम, तीसरा ऑप्शन है रेफनस सेटाइवस वैरायटी कंडुडेंटस, तीसरा चौथा ऑप्शन है रेफनस इंडिकस। इन चारों में से बताइए यानी कि मोंगरी जिसको रेड टेल कहा जाता है, यानी कि जो मूली होती है उसकी जो फलियां होती हैं उसका सब्जी बनाने में उपयोग करते हैं, तो उसकी एक वैरायटी है मोंगरी। ठीक है, तो उसको रेड टेल के नाम से जाना जाता है। तो बताना है आपको कि मतलब उसका वैज्ञानिक नाम क्या होता है। तो उसका वैज्ञानिक नाम हो जाएगा मेरे दोस्त यानी कि रेफनस सेटाइवस वैरायटी कंडुडेंटस। ठीक है, तो थर्ड ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फिलहाल काफी एग्जाम में ये पूछा जा चुका है, तो ये आपको याद होना चाहिए, यानी कि वेजिटेबल साइंस का ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आज का हमारा क्वेश्चन इतना ही था दोस्तों। आज का जो सीरीज है हमारी यहीं समाप्त होती है। अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और अधिक से अधिक सब्सक्राइब करिए। जितने भी लोग बच्चे देख रहे हैं सभी लोगों को। धन्यवाद।